यूटूब एब पर घंटी बजाओ और खबरे अभी तक की हर खबर की अपडेट पाओ इराग में मारे गए जिला कांगडा के तीन युवाओं के अवशिश आज भारत पहुंचेंगे जो कि आज अमरिटसर एरपोर्ट पर उतारे जाएंगे और इन शवो को लाने के लिए जिला पशासन वहां मौजूत रहेगा जबकि अमन के परिजन वहां नहीं गए हैं कि उनका बेटा वापस आएगा लेकिन उनकी उमीद उस दिन तूट गई थी जिस दिन सुस्मा स्वराज ने इस बात का एलान कर दिया था कि 49 भारतियों के मारे जाने की खबर की पुष्टी हो गई है पूरी खबर क्या कुछ है और अभी परिवार की इस्तिती क्या है किस तर लेकिन और शेश जरूर संभाल के लोटाएंगी लेकिन धार्ड़स से उनकी जिन्दगी नहीं लोटेगी परिवार के साथ पूरे शित्र का बुरा हाल है लेकिन तीन साल तक केंडर की सरकार पता नहीं क्या इंतजार करती रही और अब जो है अंतिम समय में उनको जो है उनके अफसेश यहां पर पहुंचाए जाने की बात पही जा रही है जिस तरह से आज देड़ बज़े के करीब विशेश बिमान के दोरह उनके अफसेशों को अमरीजशर एरपोर्ट पर लाया जा रहा है उसके बाद वहां से हिमाचल में उनको लाया जाएगा तो उसके बाद जो हमका अंतिम संसकार भी किया जाएगा हाला कि परिवार बालों की बात की जाए तो उन्हें सरकार से कोई भी ऐसी खास दिमान नहीं है और वो कह रहे है कि उनको जो परशासन है वो भी साहिता दे रहा है और जो सरकार है वो भी मदद कर रही है मिल्कुल मनोस दिमान फूल लाइन पर आप बने रही है हमारे साथ रमन भी फूल लाइन पर जुड़ गए हैं रमन अमन के भाई हैं और उनके लिए ये सब को संभाल पाना बहुत मुश्किल है क्योंकि उनके भाई राग जरूर गए थे लेकिन वापस उनकी जिन्दगी नहीं लोटी बलकि उनका आउशेश पुशासन जरूर पहुचाएगा रमन जी बहुत बहुत स्वागत है आपका खबर अभी तक पर परिवार पर बहुत बड़ा दुख पहुचा है लेकिन इस स्थितिक से निकलने के लिए जिस तरीके से पुशासन अभी मदद कर रहा है अगर तीन साल पहले करता तो शायद आपके घर का एक चिराग बुचता नहीं जी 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 रमन कुमार जी कुछ कहना चाहेंगे आप खबर अभी तक पर सर मैं यह कहना जाता हूं चलो अब मतलब इतना बड़ा हाथा हो गया हमारे साथ जी और चलो हम मतलब सरकार का और मीडिया का धन्यवाद करते हैं जो हमारे बच्चों के शवों को बापिस लेके आए हम उनका मतलब कहरा तो नहीं देख पाए पर चलो यह कि उनके कुछ अफशेश जो है उनका मतलब अपने परिवाजों के शाब से अंतिन किरिया करम तो कर पाएंगे बिल्कुल रमन आप पुरुषों ने कहनाते अपने आपको संभाल सकते लेकिन जो परिवार की महिलाएं उनको संभालना बहुत मुश्किल है जिस बात की उमीद थी कि आपका भाई इराक गया है वहां से आप सब को खुशी भेजेगा उस बात की उमीद जब टूटी तो बहुत दुख पहुचा होगा लेकिन क्या आपको लगता है कि सरकार की तरफ से भारी भरकम चुक हुई है अगर चुक ना हुई होती तो शायद परिवार आज भी खुश होदा अगर उस टाइम फड़ से एफ़र जाड़ा की होते तो आज लगता की भाई मेरा हमारी साथ होता है बिल्कुल रवन जी इस दुख की घड़ी में पूरा हमाचल आपके साथ है बहुत बहुत शुक्रिया खबर अभी तक से बातचीत करने के लिए ये मृतक अमन के भाई थे जो खबर अभी तक से बातचीत कर रहे थे हमति की सरकार ने कम से कम उनके परिवार चिराका ओशेश लॉटाने में मदत की जिव जहां तक अशेश पहुंचाने की बात है चुक्त सड़त करतबय भी बनता है और उनकी अफसे बापß ला रहे हैं और परिजनों के पुर्द्द कर दिया जाएगा तो कहीना कहीन एक गर्व की बाद भी है सरकार के लिए कि उन्होंने अफ्षेश पहुंचाने का प्रयास किया है वही दूसरी ओर परिवार के लिए एक बहुत बड़ा सत्मा जो है वो एक उम्र भर प्रिये सत्मा बनकर रह गया है तो परिवार को एक आश्वासन होगा या उनको एक चिंता जतानी होगी कि किस तरह से वो अपने जीवन को आगे देखते हैं क्योंकि एक माने बेटा खोया है और साथ ही भाई ने भाई को खोया है लेकिन फिर भी अपने परिवार को संभाल रहे हैं अगर आमन जिन्दा होते तो शायद उनकी घर में खुशियां रहती लेकिन उन्होंने एक दुख का समाचार जो है वो अपने परिजिन हो दिया है जिसका सब अब वो खुद उनके साथ कल अंतिम जो संसकार है उनका होना है तो अब देखना है कि सरकार और प्रशासन किस तरह से इन जो ब्यक्तिकल आ रहे हैं इनको किस तरह से वो अंधिम बिदाई देते हैं बिल्कुल मनुस तमाम जनकारी के लिए बहुत बहुत शुक्रिया और लगातार हम आपको बता रहे हैं किस तरीके से इराक से उनके होशेश को सरकार वापस लेकर आएगी मृतक अमन के घर पे दुखो का पहाड तूट पड़ा है माबाप का तो खाना पीना भी चूट गया है बेटे के गम में सारा परिवार सब्मे की स्थित्ति में हैं घर और गाओं में मातम का महौल है कोई रो रहा है तो कोई अपने बेटे के इंतजार में हैं उमीद है कि उनक अजय के अच्छ कोई लृट करने पिर रहा है कि उनक भीन गाउते के रहा है कि अजयको अश्यार गाद धुछ